महराश्ट विधान सभा चुनाव को लेकर कई दिनों से सीट बटवारे के मुद्धे पर महाविकास अगाडी और महायोती सरकार में खीचा तानी चल रही है। पता दे चुनाव के तारिखों के एलाग के बाद सभी पार्टियों की तैयारी जोरों पर है। आज अजित पवार की पार्टि एंसीपी ने अपने उमिद्वारों की पहले लिस्ट जारी कर दी। इस लिस्ट में 38 उमिद्वार शामिल है महराश्ट के उपमुक मंत्री और एंसीपी पार्टि के अध्यक्ष अजित पवार का भी नाम इसमें शामिल है। अजित पवार 12 मती से चुनाव लड़ेंगे, साथ में छगन, भुजवल, एउला और दिली, वालसे पाटिल, अम्बे गाउं से ताल ठोकेंगे। बता दे महारास्ट में एकी चरण में 20 नवेंबर को चुनाव होने हैं और नतीजे 23 नवेंबर को आएंगे। इस बीच ये भी खबर है कि महारास्ट नव निर्वान सेना के अध्यक्ष राज एस ठाकरे ने अपने बेटे अमीद को माहिम विधान समा सीट से पाटि का उमिद्वार बनाया है। बता दे कि सीट का शीर सेना के तीन बार विधाय करें चुके सर्वन कर चुनाव लड़ रहे हैं। ऐसा अनुमान लगया जा रहा है कि ठाकरे परिवार से होनी की वज़े से उन्हें बड़ा मुकाबला का सामना करना पड़ सकता है। जैसा कि सभी को मालूम है कि मारास्ट में ठाकरे परिवार का खासा दबदबा है। ऐसे में शीर सेना की तक कर ठाकरे परिवार के चौते सदस्य से होगी। जिसकी रहा आसान होती नहीं दिख रही। इसी वीच खबर आ रही है कि महामिकास भाड़ी जल्द ही सीट बड़वारे को लेकर अपरे उविदवारों की खोशना करेगी।